हेलो एवरीवन, फिर से आपके लिए लेकर आए हैं 125 क्वेश्चन आंसर की सीरीज जो कि रहेगी हिंदी में। इसमें टीजीटी और पीजीटी से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं जो पिछली एग्जाम्स में आ चुके हैं, तो इनकी भी आप तैयारी करते रहें। अगर आप यूपी टीजीटी और यूपी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल पर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन क्वेश्चंस इंग्लिश में दिए गए हैं, तो यूपी टीजीटी के कुछ सब्सक्राइबर के कहने पर ये हिंदी में भी मैं इसको प्रोवाइड करा रहा हूँ, जिससे कि हिंदी इंग्लिश दोनों चीज़ें आपको एक ही चैनल पर मिलती रहेंगी। तो बिना कोई देरी के हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर अगर आप नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को भी प्रेस करें ताकि इन फ्यूचर आने वाले वीडियोस भी आपको मिलते रहें। तो बिना कोई देरी के हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, अधिगम या व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। Correct answer is D Clark Hull. कौन सा प्रेरक जन्मजात नहीं है? करेक्ट आंसर is a, आकांक्षा का स्तर जन्मजात नहीं है। विद्यालय में पुरस्कारों से हानि होती है। करेक्ट आंसर is D, केवल पुरस्कारों के लिए कार्य करना है तो हानि होती है। फील पांव का रोग निम्न में से किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो ये है आपको बताना। करेक्ट आंसर is C, एक क्यूरेक्स मच्छर के द्वारा उत्पन्न होता है। ल्यूकेमिया ल्यूकेमिया किसकी बीमारी है? करेक्ट आंसर is D, ये रक्त की बीमारी होती है। निम्नलिखित में से कौन छूत की बीमारी नहीं है? Correct answer is B, hysteria बीमारी है, यह छूत की बीमारी नहीं होती है, जेनेटिक बीमारी होती है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस के द्वारा उत्पन्न होता है? करेक्ट आंसर is D, चेचक वायरस के द्वारा उत्पन्न होता है। निम्नलिखित में से कौन सी खेल गतिविधियों में स्ट्रेस फ्रैक्चर हो सकता है? करेक्ट आंसर is C, क्योंकि टेनिस और बास्केटबॉल में भी हो सकता है और ट्रैक एंड फील्ड व जिम्नास्टिक में भी स्ट्रेस फ्रैक्चर हो सकता है। ऐसे प्रेरक जो विभिन्न व्यक्तियों के विभिन्न परिस्थितियों में पलने के कारण विकसित होते हैं वे कहलाते हैं। करेक्ट आंसर is C, व्यक्तिगत प्रेरक। निम्नलिखित में से जिसमें प्रेरणा योगदान नहीं रहते हुआ है? करेक्ट आंसर is D, कुशासन। प्रेरणा को प्रभावित करने वाले कारक हैं। करेक्ट आंसर is D, ये सभी आकांक्षा का स्तर एवं रुचि, संवेगात्मक स्थिति, आवश्यकताएं। सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर कुछ युग्म दिए हैं, इनको आपको सु, सुमेलित करना है, जिसमें कुछ बीमारियों के नाम दिए गए हैं और वो कैसे होती हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बी, इसको आप चेक कर लीजिएगा। शारीरिक व मानसिक शुद्धि प्राप्त करने का योग होता है। करेक्ट आंसर is D, हठ योग होता है। Lakshmibai national college of physical education को डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा कब दिया गया है? करेक्ट आंसर is सी, उन्नीस सौ पंचानवे में इसको डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। ऊंची कूद में वेस्टर्न रोल प्रचलित किया गया था। Correct answer is B, George Heroin ने प्रचलित किया था। मन के जागरण तथा ज्ञान केंद्रों को जागृत करने वाला योग होता है। करेक्ट आंसर is a, Rajyoga. ग्यारहवें विश्व कप क्रिकेट 2015 की विजेता टीम है ऑस्ट्रेलिया। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जल के द्वारा नहीं फैलता है? Correct answer is B, influenza जल के द्वारा नहीं फैलता है। पाठ्यक्रम होना चाहिए उपरोक्त सभी पाठ्यक्रम में आने वाले हैं या उपरोक्त सभी चीज़ें पाठ्यक्रम में होनी जरूरी हैं। पाठ्यक्रम का संगठन होता है। करेक्ट आंसर is B, मनोवैज्ञानिक। ग्यारहवें विश्व कप क्रिकेट 2015 की उप विजेता टीम कौन सी है? Correct answer is B, New Zealand. वर्ष 2011 की राष्ट्रीय जूनियर तैराकी चैंपियनशिप किस प्रदेश ने जीती? Correct answer is A, Maharashtra ने जीता था। ग्लाइकोसिस कहाँ होता है? करेक्ट आंसर इज ए, कोशिका द्रव्य में ग्लाइकोसिस पाया जाता है। ऑटोजेनिक प्रशिक्षण तकनीक का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो इसमें आंसर ए होगा सही, शारीरिक शरीर में शिथिलन लाने के लिए। अंतर्मुखी रुचि किस में होती है, या कह सकते हैं कि अंतर्मुखी रुचि किस में है? आंसर ए इज करेक्ट, अपने आप में। 9 से 11 वर्ष के बीच वर्धन, जिसको ग्रोथ का टाइम भी कहते हैं, तथा विकास को क्या कहा जाता है? Answer B is correct, later childhood. बचपन में व्यवहार किससे अधिक प्रभावित होता है? आंसर बी इज करेक्ट, परिवार से। साइको एनालिटिक सिद्धांत के जन्मदाता हैं। Answer B is correct, Freud. निम्नलिखित में से जनसंख्या का सही प्रतिनिधि क्या है? Correct answer is B is correct, random नमूना। कि जब जनसंख्या का आप रैंडम नमूना लेंगे तो सबसे अच्छी विधि यही होती है। हैमस्ट्रिंग्स और पीठ की लोच को किस प्रकार मापा जा सकता है? सिट एंड रीच टेस्ट के द्वारा इसको मापा जाता है। हार्वर्ड स्टेप टेस्ट किसने निर्मित किया था? तो हार्वर्ड स्टेप टेस्ट जो था वो हार्वर्ड के द्वारा ही निर्मित किया गया था। शारीरिक शिक्षा का पाठ्यक्रम किस विचारधारा पर आधारित है? करेक्ट आंसर इज बी, सामाजिक विचारधारा पर आधारित है। इमल्सीफाइड वसा का पाचन करता है, तो यहाँ पर आंसर सी होगा करेक्ट, स्टेप्सिन। लार में पाए जाने वाला एंजाइम है। करेक्ट आंसर इज टाइलिन। पित्त वाहिनी व अग्नाशयी वाहिनी खुलती है कहाँ पर, यह है आपको बताना। करेक्ट आंसर इज बी, ग्रहणी में खुलती है। दूध में उपस्थित केसिनोजन को केसिन में बदलने वाला एंजाइम होता है। करेक्ट आंसर इज बी, अग्नाशय में पाया जाता है। इमल्सन के बाद वसा का पाचन करने वाला एंजाइम है। Correct answer is C, steapsin. यहाँ पर दो क्वेश्चन एक नेम के टाइप हुए हैं, तो इसको आप देख लीजिएगा। श्वसन के बाद वसा का पाचन करने वाला एंजाइम है। Correct answer is C, steapsin. श्वसन क्रिया से मानव शरीर में होती है, क्या प्रक्रिया होती है, यह है आपको बताना। Answer C is correct, urea का निर्माण मापता है। सर्जेंट जंप किसे मापता है? Answer A is correct, explosive leg strength को सर्जेंट जंप से मापा जाता है। एक प्रायोगिक प्रारूप जो विषय विश्वसनीयता को नियंत्रित करता है उसे किस नाम से जाना जाता है? Answer A is correct, factorial प्रारूप के नाम से जानते हैं। 12 मिनट दौड़ और चाल का प्रयोग करने के लिए मापा जाता है। करेक्ट आंसर इज सी, हृदय सांस सहन शक्ति को मापा जाता है। मांसपेशियों के प्रकार निश्चित किए जाते हैं। Correct answer is B, biopsy के द्वारा। टायलिन एंजाइम किसमें होता है? करेक्ट आंसर इज डी, मनुष्य की लार में पाया जाता है। ओडेमाकिस दशा में तुरंत परिलक्षित होगा? करेक्ट आंसर is a, मोच की दशा में तुरंत परिलक्षित हो जाएगा। अपवर्तन के दौरान बाह गतिशील होती है। करेक्ट आंसर is a, शरीर की ओर गतिशील होती है। पल्मोनरी आर्टरी रक्त कहाँ से ले जाती है? Answer A is correct, right ventricle से लेकर जाती है। व्यक्ति की लंबाई मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो ये स्टेडियोमीटर होता है। क्रॉस पेवर टेस्ट किसकी माप के लिए किया जाता है? तो यहाँ पर आंसर सी होगा करेक्ट, कम से कम मांसपेशी शक्ति के लिए, जिसको क्रॉस वेबर टेस्ट भी कहते हैं। स्प्लिट मेथड हाफ में क्या मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर is B, एक टेस्ट की विश्वसनीयता को मापने के लिए किया जाता है। सर्जेंट जंप किस टेस्ट से सामा सर्जेंट जंप किस टेस्ट में शामिल है? Correct answer is C, JCR का जो टेस्ट होता है उसमें सर्जेंट जंप शामिल होती है। पैनिक टेस्ट किसका मूल्यांकन करता है? Correct answer is B, coordination का, जिसको हम लोग सामंजस्य बोलते हैं हिंदी में। सांख्यिकी का फार्मूला जो क्वार्टल क्वार्टाइल डेविएशन के परिकलन के लिए उपयोग में लाया जाता है। करेक्ट आंसर is B, ये फार्मूला रहेगा। पेक्टोरेलिस मेजर को क्या कहा जाता है? ये चेस्ट की मसल होती है। करेक्ट आंसर is B, फेंकने वाले की मांसपेशी कहा जाता है इसको। निम्न में से कौन सा बॉल और सॉकेट का जोड़ है? Correct answer is C, A और बी दोनों है, जिसमें कि कंधे का जोड़ और कूल्हे का जोड़ दोनों को ही बॉल और सॉकेट का जोड़ कहा जाता है। काफ मसल का वैज्ञानिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर is D, इसको गैस्ट्रोनियस मसल्स बोला जाता है। एक मानक परीक्षण टेस्ट के वास्तविक वास्तुनिष्ठा किसके द्वारा मापी जाती है? करेक्ट आंसर is B, विभिन्न व्यक्तियों द्वारा टेस्ट और रिटेस्ट के द्वारा इसको मापा जाता है। फ्रेंच कौशल टेस्ट किससे संबंधित होता है? तो ये टेस्ट संबंधित होता है हॉकी से। टेस्ट का प्रयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर is C, शिष्यों के कार्यक्रम को मूल्यांकन करने के लिए टेस्ट का प्रयोग होता है। गीले स्पायरोमीटर का उपयोग नापने के लिए करते हैं। Correct answer is A, vital capacity नापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। साकर स्किल नापा जाता है। करेक्ट आंसर is B, इसको हम लोग मैकडोनाल्ड का टेस्ट से नापते हैं। निम्न में से कौन सा अनित्यता, जिसको हम लोग वेराइबिलिटी बोलते हैं, का सबसे अधिक विश्वसनीय मापदंड है? निम्न में से कौन सा अनित्यता का सबसे अधिक विश्वसनीय मापदंड है? करेक्ट आंसर is D, मानक डेविएशन। निम्न में से कौन सा टेस्ट चयन का मापदंड नहीं है? Correct answer is A, test का वर्गीकरण। चाय माध्य मीन के निकालने का सूत्र होता है। करेक्ट आंसर is a. सामान्य मोटर योग्यता टेस्ट, जिसको हम लोग जनरल मोटर एडुकेबिलिटी टेस्ट बोलते हैं, किसने प्रतिपादित किया था? करेक्ट आंसर is a, इसको प्रतिपादित किया था गैब्रियल जॉनसन ने। एड़े की मोच के तुरंत लक्षण इससे परिलक्षित होते हैं। Correct answer is B, crepitus. Fat कहाँ एकत्रित होता है, यह है आपको बताना। Correct answer is B, adipose tissue होता है, यहाँ पर फैट एकत्रित हो जाता है। वह फ्रैक्चर जिसमें केवल हड्डी टूटती है, त्वचा नहीं फटती है, उस फ्रैक्चर को क्या बोलते हैं? करेक्ट आंसर is a, उसको बोलते हैं साधारण फ्रैक्चर। विद्यालयीन स्वास्थ्य शिक्षा कार्यक्रम के आधार होते हैं।
करेक्ट आंसर is D, ये सभी, जिसमें कि स्वास्थ्य शिक्षण, स्वास्थ्य सेवाएं, स्वास्थ्यप्रद वातावरण, ये तीनों उसके आधार होते हैं। हॉप स्टेप व जंप को किस नाम से जानते हैं, या कह सकते हैं कि हॉप स्टेप व जंप को नाम से जानते हैं। करेक्ट आंसर इज ए, इसको ट्रिपल जंप के नाम से जानते हैं, क्योंकि जब इसको करते हैं तभी हॉप स्टेप और जंप दोनों एक साथ होते हैं। आसन करने से निम्नलिखित लाभ हैं। आंसर डी इज करेक्ट, उपरोक्त सभी लाभ होते हैं। शरीर भी सुडौल और स्वस्थ बनता है, मन शरीर को शक्ति प्राप्त होती है, नाड़ियों व आंतों की सफाई होती है। राज्यों में सरकार को परामर्श देने का काम करता है। करेक्ट आंसर इज बी, राज्य शिक्षा सलाहकार बोर्ड के द्वारा ये काम किया जाता है। निरीक्षक का मुख्य कर्तव्य होना चाहिए। करेक्ट आंसर इज सी, परामर्श देना। परिषदों का सदस्य बनने के लिए अध्यापकों, प्रधानाचार्यों आदि के पास कम से कम कितने वर्ष का अनुभव होना चाहिए? करेक्ट आंसर इज बी, कम से कम 10 साल का अनुभव होना चाहिए। सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर किसके द्वारा होता है? Correct answer is A, heart muscle के द्वारा होता है। पानी में घुलनशील विटामिन है। Correct answer is A, vitamin C and vitamin B complex पानी में घुलनशील होते हैं। नॉकआउट प्रतियोगिताएं होती हैं। करेक्ट आंसर इज डी, उपरोक्त सभी। बैगन, बेगनल्ड, बाइल्ड और कंसोलेशन प्रथम और द्वितीय प्रकार के सिंगल नॉकआउट और डबल नॉकआउट, ये सब जो प्रतियोगिताएं होती हैं सब नॉकआउट के अंतर्गत आती हैं। किसी प्रतियोगिता में जब टीम सीधी क्वार्टर फाइनल अथवा सेमीफाइनल खेलती है तो कहलाती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं सीडिंग। और ये सीडिंग सामान्य सीडिंग भी हो सकती है, विशेष सीडिंग भी हो सकती है। तो यहाँ पर आंसर सी होगा सही। निम्न में से कौन सी मांसपेशी टेलर मसल के नाम से जानी जाती है? तो यहाँ पर आंसर ए है करेक्ट, सार्टोरियस मसल को हम लोग टेलर मसल के नाम से जानते हैं। गोला फेंक के सेक्टर का कोण कितना होता है? Correct answer is B, 40 degree angle का होता है। बाधा दौड़ में बाधाओं की संख्या होती है। आंसर बी इज करेक्ट, 10 होती है। संतुलित आहार में होना चाहिए, तो संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, प्रोटीन ये सभी होंगे। विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग है बेरी बेरी। नाइट्रोजन उपस्थिति होता है। Correct answer is C, proteins में। फार्टलेक शरीर में विकसित करता है। करेक्ट आंसर इज बी, फुर्ती को विकसित करता है। ओलंपिक शहर विश्व के किस देश में स्थित है? तो ओलंपिक शहर ओलंपिया मीन्स ग्रीस में स्थित है। Correct answer is C, Greece में। स्टेडियोमीटर का प्रयोग किसकी माप के लिए करते हैं? स्टेडियोमीटर का प्रयोग ऊंचाई के लिए होता है। किस देश ने विश्व कप फुटबॉल सबसे अधिक बार जीता है? तो ये काम ब्राजील ने सबसे ज्यादा किया है। टेबल टेनिस गेंद का भार कितना होता है? टेबल टेनिस भार गेंद का जो भार होता है वो 2 ग्राम होता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार के अनुसार पुरस्कार विजेता को दी जाने वाली नगद धनराशि वर्ष 2002 के अनुसार कितनी दी गई? तो 2002 में जो धनराशि थी वो 3 लाख रुपए दी जाती थी। वर्ष 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में किन दो नए खेलों को शामिल किया गया है? Correct answer is B, tennis व तीरंदाजी को इसमें शामिल किया गया है। टी ट्वेंटी विश्व कप क्रिकेट 2016 की विजेता टीम है। Correct answer is C, West Indies विजेता टीम है। बीबीसी ने किसे 20वीं शताब्दी का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी घोषित किया है? So correct answer is B, Muhammad Ali को। मूल्यांकन सहायक होता है, विद्यार्थियों के वर्गीकरण में सहायक होता है। मूल्यांकन की प्रक्रिया के चरण होते हैं, तो मूल्यांकन की प्रक्रिया में जितने भी यहाँ पर दिए सारे चरण होंगे। उद्देश्यों का उद्देश्यों का निर्धारण व परिभाषीकरण, अधिगम अनुभव के योजना बनाना, विभिन्न उपकरणों के माध्यम से प्रमाण प्रदान करना। टेबल टेनिस के टेबल की लंबाई चौड़ाई होती है। Answer B is correct, 2.74 metre into 1.52 metre. Table tennis ball का डायमीटर कितना होता है यह है आपको बताना। Correct answer is A, 40 mm होता है इसका डायमीटर। एथलेटिक्स ट्रैक की लेन की चौड़ाई कितनी होती है? 1.22 मीटर होती है। 400 मीटर हर्डल जो कि पुरुषों के लिए में हर्डल से दूसरे हर्डल के बीच की दूरी कितनी होती है? Correct answer is B, 35 metre की दूरी होती है। डायमंड किस खेल के मैदान का प्रचलित नाम है? So correct answer is B, ये सॉफ्ट बॉल के खेल का प्रचलित मैदान होता है जिसको डायमंड बोला जाता है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के तहत खेल प्रशिक्षकों को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो जो खेल पुरस्कार प्रशिक्षक होते हैं उनको हमेशा द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। किस दिन को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में जाना जाता है? तो यह 29 अगस्त को जाना जाता है, जिसमें मेजर ध्यानचंद जी का जन्मदिन हुआ था। व्यवहार परिवर्तन कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? करेक्ट आंसर is a, तीन भागों में विभाजित होगा। व्यवहार परिवर्तन के भाग हैं, तो यहाँ पर ये जो तीनों दिए हैं तीनों भाग होते हैं, चाहे ज्ञानात्मक हो, भावात्मक हो या क्रियात्मक। तो आंसर डी होगा करेक्ट सभी। कौन भावात्मक पक्ष के अंतर्गत आता है? तो वो आता है नियंत्रण। जितना नियंत्रण रहेगा भाव आपका नियंत्रण रहेगा। निम्न में से कौन क्रियात्मक पक्ष में नहीं आता है? करेक्ट आंसर is सी, व्यवस्थापन क्रियात्मक पक्ष में नहीं आता है। कौन क्रियात्मक पक्ष के अंतर्गत आता है? करेक्ट आंसर ए इज कौशल, ये क्रिया के अंतर्गत आता है, ये मीन्स कह सकते हैं क्रियात्मक पक्ष के अंतर्गत आता है। निम्न में से कौन भावात्मक पक्ष के अंतर्गत आता है? करेक्ट आंसर is सी, विवरण। सतत श्रेणी में माध्यिका निकालने का सूत्र होता है, तो ये जो सूत्र होता है option D is correct, means इसमें ये सारे सूत्र यूज होते हैं। वह मूल्य जिसका प्रयोग समंक माला में सबसे अधिक प्रयोग होता है उसको कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है बहुलक। किसके अनुसार किसी वितरण का मूल्य मूल्य बहुलक कहलाता है जिसके चारों ओर श्रेणी की इकाइयां अधिक से अधिक केंद्रित होती हैं? Correct answer is D, Cohn and Sechrist. बहुलक निकाला जा सकता है। करेक्ट आंसर इज डी, इनमें से किसी का नहीं। खंडित श्रेणी में बहुलक निकालने की तीन विधियां होती हैं। खंडित श्रेणी में बहुलक निकालने की कितनी विधियां होती हैं? करेक्ट आंसर इज बी, दो विधियां होती हैं। पेशी अतिवृद्धि किसमें सबसे अधिक होती है? करेक्ट आंसर इज बी, पुरुषों में सबसे अधिक होती है। टिटल ने कितने पुरुषों पर अध्ययन किया? करेक्ट आंसर इज ए, दो सौ तिरपन लोगों पर। टिटल कितनी स्त्रियों पर अध्ययन के उपरांत निष्कर्ष पर पहुंचा? करेक्ट आंसर इज सी, दो सौ बहत्तर। किस पद्धति में उच्चतम और निम्नतम अवरोध क्रमानुसार घटते बढ़ते रहते हैं? करेक्ट आंसर इज डी, भेद पद्धति में। उपरोक्त प्रश्न में प्राप्त अंकों के आधार पर खिलाड़ियों को कौन सा समूह प्राप्त होता है? Correct answer is A, junior. किस आयु तक लड़कियों का विकास अधिकतम होता है? करेक्ट आंसर इज बी, पंद्रह वर्ष तक लड़कियों का विकास अधिकतम होता है। आयु प्लस ऊंचाई प्लस भार इक्वल टू थ्री का प्रयोग किसके वर्गीकरण के लिए किया जाता है? करेक्ट आंसर इज बी, लड़कियों के लिए होता है ये। खंडित श्रेणी में बहुलक निकाला जाता है, तो कैसे निकाला जाता है, क्या इसका प्रोसेस है, यह है आपको बताना है। Answer C is correct. A और बी दोनों के द्वारा निकाला जाता है, जिसमें कि निरीक्षण भी होता है और सामूहिकरण भी होता है। 50 से 80 प्रबलता प्रतिशत में किस आयु के बच्चों की होनी चाहिए? आंसर डी इज करेक्ट, 18 साल की आयु के बच्चों की। टिटल के अनुसार बल प्रशिक्षण द्वारा बल वृद्धि की मात्रा स्त्रियों में कितने प्रतिशत कम होती है? करेक्ट आंसर इज सी, 35% कम होती है। लड़कियों के वर्गीकरण करने का सूत्र होता है। करेक्ट आंसर इज डी, 20 बीस आयु प्लस छह कद प्लस बार अपॉन थ्री या बटे थ्री कह सकते हैं। तो इस प्रकार ये 125 क्वेश्चन आंसर की सीरीज जो कि थी हिंदी में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें है जो टीजीटी और पीजीटी दोनों में आ सकते हैं, तो इनकी भी आप तैयारी करते रहें। तो आने वाले जो यूपी टीजीटी का एग्जाम है ये आपका काफी ज्यादा अच्छा हो जाएगा। और चैनल पर काफी ज्यादा वीडियो भी मैंने डाल रखे हैं टीजीटी और पीजीटी से रिलेटेड, अगर उनकी भी तैयारी आप करते रहेंगे तो निश्चित ही आपका पेपर अच्छे हो, अच्छा होने वाला है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।